नमस्कार, मैं अर्चना पटारे Mausam Darpan में आपका स्वागत करती हूँ। चलिए जानते हैं अंतरिक्ष में घटने वाली इस अद्भुत घटना के बारे में, जिसके बारे में बहुत कम लोगों को पता है। अंतरिक्ष में आए दिन कोई ना कोई घटना घटती रहती है। इनमें कई ऐसी घटनाएँ होती है जिनका असर धरती पर होता है। अब इस बीच एक ऐसी ही घटना घटने वाली है जिसका असर धरती पर पड़ सकता है। इसको लेकर दुनिया भर के एजेंसियों ने अलर्ट जारी किया है। एजेंसियों के मुताबिक सूर्य से निकला भूचुंबकीय तूफान धरती से टकराएगा। सूर्य पर गतिविधियां बढ़ गई है, इसलिए वैज्ञानिकों ने अनुमान जताया है कि भूचुंबकीय तूफान खतरनाक साबित हो सकता है। बताया गया है कि खतरनाक भूचुंबकीय सौर तूफान बीस लाख उनसत्तर हजार आठ सौ चौंतीस प्रति घंटे की रफ्तार से धरती की तरफ बढ़ रहा है। इस तूफान को लेकर बीते कई हफ्तों से विशेषज्ञ विचार विमर्श कर रहे हैं। भूचुंबकीय तूफान के धरती से टकराने के बाद भयानक परिणाम दिख सकता है। दुनिया भर की एजेंसियों का कहना है कि ऐसे में दुनिया के ज़्यादातर देशों में ब्लैकआउट की स्थिति पैदा हो सकती है। वैज्ञानिकों ने बताया है कि सूर्य पर महीनों से पड़ा डेड सनस्पॉट एक बार फिर जीवित हो उठा है। इस सनस्पॉट को AR2987 नाम दिया गया है। अब इस प्लाज्मा बॉल के सक्रिय हो जाने की वजह से धरती की तरफ अधिक मात्रा में रेडिएशन आ रहा है। एक रिपोर्ट में बताया गया है कि सूर्य के डेड स्पॉट के जीवित यानी सक्रिय हो जाने की वजह से सौर मंडल के तारे पर उथल पुथल मची हुई है। खगोल वैज्ञानिक द्वारा इस घटना को कोरोनल मास इजेक्शन कहा जाता है। इसकी वजह से ही प्लाज्मा बॉल धरती से टकरा सकती है। धरती की तरफ बढ़ रहे इस सौर तूफान की वजह से धरती पर ब्लैकआउट हो सकता है। वैज्ञानिकों ने बताया है कि सूर्य के रेडिएशन तूफान की वजह से नॉर्थ पोल के वायुमंडल के ऊपरी हिस्से में ज़्यादा नॉर्दर्न लाइट का निर्माण हो सकता है, जिसका पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव इलाके में स्थित सैटेलाइट और पावर ग्रिड पर प्रभाव पड़ सकता है। इसकी वजह से इन इलाकों में अंधेरा छाने का खतरा है। सूर्य के सीएमई के इमिशन पर नजर रख रहे NASA और Nova ने संभावना जताई कि सौर तूफान धरती से टकरा सकता है। NASA ने आगे कहा है कि धरती से टकराने के बाद यह और तेज हो सकता है। एजेंसियों का कहना है कि भूचुंबकीय तूफान में इतनी क्षमता होती है कि वह पावर ग्रिड और धरती पर अन्य संसाधनों को नुकसान पहुंचा सकता है। इसकी वजह से दुनिया के कुछ इलाकों में ब्लैकआउट होने की संभावना है। अमेरिकी agency National Oceanic and Atmospheric Administration ने धरती पर ज़्यादा ऊंचाई वाले इलाकों में बिजली जाने और रेडियो सिग्नल में गड़बड़ी की संभावना जताई है। उनका कहना है कि मध्य ऊंचाई वाले क्षेत्रों में अधिक नुकसान की संभावना नहीं है। जानिए किसे कहते हैं जियोमैग्नेटिक तूफान। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी NASA के मुताबिक सूर्य की सतह पर बड़े पैमाने पर विस्फोट होते हैं। इस दौरान कुछ इलाकों में बेहद चमकीले प्रकाश के साथ भारी मात्रा में ऊर्जा निकलती है, जिसे फ्लेयर कहते हैं। अंतरिक्ष में कई मिलियन मील प्रति घंटे की रफ्तार से एक अरब टन के बराबर चुंबकीय ऊर्जा निकलती है, जिससे सूर्य की बाहरी सतह का कुछ इलाका खुल जाता है और इसी छिद्र से ऊर्जा निकलने लगती है और यह आग के गोले की तरह नजर आती है। अगर यही ऊर्जा लगातार कई दिनों तक निकलती रहती है तो इससे बहुत छोटे न्यूक्लियर कण भी निकलने लगते हैं जो ब्रह्मांड में फैल जाते हैं, जिसे जियोमैग्नेटिक तूफान कहा जाता है।
खबर में फिलहाल इतना ही। इसी के साथ देखते रहिए Mausam Darpan. चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।